Hello guys, welcome back to the channel biology for you. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो हम लोग पढ़ रहे थे चैप्टर 12 जैव प्रौद्योगिकी एवं उसके उपयोग के बारे में, और इसके पहले मैं दो लेक्चर ले चुका हूँ इस चैप्टर का। तो देख लेते हैं कि हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा है। यहाँ पे इस चैप्टर के अंतर्गत जो हम लोगों को डिस्कस करना था, यहाँ पे वो लिस्ट दी गई है। तो हम लोगों ने कृषि में जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग के बारे में पढ़ा है, चिकित्सा में जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग के बारे में पढ़ लिया है। ये दोनों टॉपिक्स को हम लोगों ने काफ़ी अच्छे एक्सप्लेन किया है, है ना। तो जो बच्चे नए हैं वो प्लीज़ पीछे के दो लेक्चर्स ज़रूर देख लें। आज इस लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे इन दोनों टॉपिक्स को, transgenic animal और नैतिक प्रश्न, जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़रूरी टॉपिक्स हैं। ठीक है, सो आई होप कि आपने ये सारे चीज़ों का नोट्स बना लिया होगा। तो चलते हैं हम लोग उस टॉपिक के तरफ जो टॉपिक आज हम लोग को कवर करने हैं। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स मैंने आपको काफ़ी अच्छे से पढ़ा है, आप इसको अच्छे से नोट डाउन करिए या फिर इसको अच्छे से लेक्चर्स को सुनिए। ठीक है, सो हम लोग आ गए हैं अपना टॉपिक जिसको पढ़ना है, तो पारजीवी जंतु, transgenic animals. ये परिभाषा परीक्षा में पूछा जाता है, है ना, कि ट्रांसजेनिक या फिर पारजीवी जंतु कहते किसको हैं। तो देखिए, ऐसे जंतु लिखा हुआ है यहाँ पे, ऐसे जंतु जिनके डीएनए में परिचालन द्वारा एक अतिरिक्त यानी बाहरी जीन व्यवस्थित होता है जो अपना लक्षण व्यक्त करता है, उसे पारजीवी जंतु कहते हैं। ठीक है, यानी पारजीवी जंतु उसे कहते हैं जिस जंतु में बाहरी डीएनए को अंतर्विष्ट कराया गया होता है। ठीक है, यानी बाहरी डीएनए को किसी भी क्रिया द्वारा, हालांकि यहाँ पे तो क्या कहा गया है, परिचालन के द्वारा। ठीक है, तो जब किसी जीव के अंदर बाहरी डीएनए फिक्स कर दिया जाता है और ये डीएनए अपना लक्षण उस जीव के अंदर शो करने लगता है, दिखाने लगता है, तो उसे ही हम कहते हैं transgenic animal. जैसे कि मान लो कि सिंपल से मान लेते हैं कि एक छिपकली है और आपको छिपकली का लक्षण पता ही है कि छिपकली का लक्षण होता क्या है। होता यह है कि जैसे कि मान लो कि छिपकली का अगर पूंछ कट जाए तो फिर से वापस आ जाता है।
तो हम लोग चाह रहे हैं कि ऐसा ही लक्षण किसी और जीव में आ जाए, तो हम क्या करेंगे कि इस छिपकली का डीएनए निकालेंगे, और कैसे निकालेंगे, कैसे काटेंगे, ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ा है। और डीएनए को निकाल कर मान लो कि ह्यूमंस में ही डालना है, ठीक है, ह्यूमन में हम लोगों ने डाल दिया इस डीएनए को। और ये डीएनए किसका था? ये डीएनए था छिपकली का। ये डीएनए हम लोगों ने ह्यूमन में डाल दिया है। अब क्या होगा कि जब छिपकली का जो डीएनए है ये ह्यूमन में आके अपना लक्षण दिखाएगा, यानी जब ह्यूमंस के भी कुछ अंग कटेंगे वो जल्दी ठीक हो जाएंगे, है ना, जल्दी वो हील हो जाएंगे। तो अब ये ह्यूमंस क्या कहलाएंगे? अब ये ह्यूमंस कहलाएंगे पारजीवी जंतु, क्योंकि इनमें एक बाहरी डीएनए अंतर्विष्ट कराया गया है, ठीक है। तो जो एग्जाम्पल अभी मैंने दिया ये पॉसिबल तो अभी नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ ये आपको समझाने के लिए बताया है। तो बात आ गई समझ में कि इसे ही पारजीवी जंतु कहते हैं, ठीक है। पारजीवी चूहे, खरगोश, सुअर, भेड़, गाय व मछलियाँ आदि पैदा हो चुके हैं। उसके बावजूद उपस्थित पारजीवी जंतु में 95% से अधिक चूहे हैं, ठीक है। यानी कि आज के मॉडर्न ज़माने में काफ़ी सारे पारजीवी जंतु तैयार किए जा, किए जा चुके हैं, जैसे चूहे हैं, खरगोश, सुअर, भेड़, गाय, मछली, लेकिन इन सब में सबसे ज़्यादा संख्या जो है वो है चूहों की, लगभग 95% है। अब ये पारजीवी जंतु बनाए क्यों जाते हैं वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। यानी ऐसे जंतु क्यों बनाए जाते हैं, क्यों किसी जंतु के अंदर बाहरी डीएनए प्रविष्ट कराया जाता है, आखिर इसका फ़ायदा क्या है, ठीक है, ये हम देखेंगे। उस तरह के जंतुओं का उत्पादन क्यों किया जाता है, देखो आगे आना प्रश्न है ना कि ये ट्रांसजेनिक जंतु जो होते हैं इनका उत्पादन क्यों किया जाता है। तो इस तरह के परिवर्तन से मानव को क्या लाभ है, बात वही वही बात आ गई कि आखिर फ़ायदा क्या है, क्यों किसी जीव के अंदर डीएनए प्रविष्ट कराया जाता है, कोई ना कोई लाभ होगा ना, तो ही तो आखिर साइंटिस्ट इतना मेहनत करके काम करते हैं, ठीक है। तो अब हम कुछ सामान्य कारणों का पता करेंगे और ये कारण आप याद रखिएगा। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पारजीवी जंतु यानी ट्रांसजेनिक जंतुओं का उत्पादन क्यों होता है, तो आपको ये आंसर देना होगा। सो पहला है सामान्य शरीर क्रिया का विकास, इसके बारे में जानकारी के लिए तो क्या होता है देखते हैं। पारजीवी जंतुओं का निर्माण विशेष रूप से इस प्रकार किया जाता है जिनमें जीनों का नियंत्रण व इनके शरीर के विकास व सामान्य कार्यों पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। यानी कि ट्रांसजेनिक जंतु जंतु जो बनाए जाते हैं वो इस पर्पज़ से बनाए जाते हैं कि उन उनके अंदर जो जीनों का कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन है, या फिर उनके शरीर का विकास है, या फिर उनके शरीर पर और भी कामों का क्या प्रभाव पड़ता है, वो देखने के लिए उन जीवों को बनाया जाता है।
ठीक है, जैसे देखो उदाहरण यहाँ पे कि, कि विकास में भागीदारी जटिल कारकों जैसे इंसुलिन की तरह विकास कारक का अध्ययन, दूसरी जाति के जीन्स को प्रवेश कराने के उपरांत उपरोक्त कारकों के निर्माण में होने वाले परिवर्तनों से होने वाले जैविक प्रभावों का अध्ययन तथा कारकों के शरीर में जैविक भूमिका के बारे में सूचना मिलती है। मतलब क्या है कि जब किसी जीव के अंदर कोई भी जीन प्रवेश कराया जाता है तो उस जीन का क्या प्रभाव होता है, है ना, वो जीन उस, उस जीव को कैसे कंट्रोल कर रही है, ये सारी चीज़ें देखने के लिए ट्रांसजेनिक जंतुओं का निर्माण किया जाता है। ठीक है, समझ में आ गया। यानी ट्रांसजेनिक जंतुओं का बनाने का पहला फ़ायदा यह है कि उनके अंदर वो जीन, वो डीएनए किस तरीके से काम कर रहा है, ये देखने के लिए उन जंतुओं को बनाया जाता है। ठीक, दूसरा है रोगों के अध्ययन के लिए, है ना, काफ़ी सारे डिजीजेस जो होते हैं वो उनके अध्ययन के लिए परजीवी जंतु बनाए जाते हैं। कैसे उन पे रोगों का अध्ययन किया जाता है ये देखते हैं। अनेकों परजीवी जंतु इस प्रकार निर्मित किए जाते हैं जिनसे रोग के विकास में जीन की भूमिका, है ना, अब जो मैंने हाईलाइट किया वो तो हाईलाइट है ही, उसको तो आपको जानना ही है। रोग के विकास में जीन की भूमिका क्या होती है, यानी रोगों के विकास में जीन की भूमिका, अलग-अलग जो जीन होते हैं जो प्रविष्ट कराया जाता है या फिर जो पहले से उस शरीर में है, वो जीन रोगों को फैलाने में कैसे भूमिका अदा निभाती है। यह विशिष्ट रूप से निर्मित है जो मानव रोगों के लिए नमूने के रूप में प्रयोग किया जाता है ताकि रोगों के नए उपचारों का अध्ययन हो सके। वर्तमान समय में मानव रोगों जैसे कैंसर, पोटिया रेशमयता यानी सिस्टिक फाइब्रोसिस, रूमेटॉइड संधिशोथ व अल्जाइमर हेतु परजीवी नमूने उपलब्ध हैं। यानी क्या होती है कि जैसे मान लो कि आपको पता है कि 95% चूहे बनाए गए हैं, ठीक है, तो उन रो उन चूहों के अंदर कुछ ऐसे जीन प्रविष्ट करा दिए जाएंगे, कुछ ऐसे रोगों के जीन प्रविष्ट करा करा दिए जाएंगे जिनसे वो चूहे ग्रसित हो जाएंगे रोग का, है ना, वो रोग से ग्रसित हो जाएंगे चूहे, और फिर उनको देखा जाएगा, उन पर टेस्ट किया जाएगा कि वो रोग उन पे कैसे काम कर रहे हैं, और साथ ही साथ जो उनके उस रोग के विरुद्ध जो मेडिसिन बनाई जाएगी, जो दवाई बनाई जाएगी, उसका भी जांच किया जाएगा उन्हीं पर, वो दवाई उनको दी जाएगी, उन चूहों को दी जाएगी, और देखा जाएगा कि इन दवाई <clears throat> sorry इन दवाइयों का असर क्या पड़ता है, क्या इन दवाइयों से ये ठीक हो पा रहे हैं या नहीं हो पा रहे हैं, क्या इसका अच्छा प्रभाव पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है। इन सारे चीज़ों का अध्ययन परजीवी जंतुओं पर किया जाता है। नेक्स्ट है जैविक उत्पाद। तो कुछ मानव रोगों के उपचार के लिए औषधि की आवश्यकता होती है, ठीक है, कुछ मानव रोगों के लिए उपचार के लिए क्या चाहिए, औषधि चाहिए, मेडिसिन चाहिए, जो जैविक उत्पाद से ही बनती है, ठीक है। यानी कुछ ऐसे मेडिसिन्स होते हैं जो केवल और केवल जीवों के उत्पादों से ही बन सकते हैं। जैसे उन इंसुलिन के, इंसुलिन को ही देख देख लीजिए। इंसुलिन जो बनते हैं वो किससे बनते हैं? वो शरीर के शरीर के ही इंसुलिन से बनाए जाते हैं ना, दूसरे जो इंसुलिन बनाए जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको पढ़ा है इसी चैप्टर में, जो सेकंड लेक्चर मैंने आपको लिया था, इसमें मैंने बताया था, ठीक है। ऐसे उत्पादों को बनाना अक्सर बहुत ही महंगा होता है, यानी कि ऐसी दवाइयाँ जो जीवों के शरीर, जो जीवों से प्राप्त होने वाली चीज़ों से बनाई जाती है, वो काफ़ी महंगी होती है। पारजीवी जंतु जो उपयोगी जैविक उत्पाद का निर्माण करते हैं, उनमें डीएनए के भाग यानी कि जीन को प्रवेश कराते हैं। <clears throat> क्या किया जाता है? पारजीवी जंतु जो उपयोगी जैविक उत्पाद का निर्माण करते हैं, यानी कि ऐसे पारजीवी जंतु जिन, जिनको उस पर्पस के लिए बनाया गया होता है कि वो हमको जैविक उत्पाद देंगे और उनसे हम औषधि बनाएंगे, <clears throat> ठीक है। तो पारजीवी जंतु जो उपयोग जैविक, जो उपयोगी जैविक उत्पाद का निर्माण करते हैं, उनमें डीएनए के भाग जीनों को प्रवेश कराते हैं जो विशेष उत्पाद के निर्माण में भाग लेते हैं। तो मैंने आपको बता दिया। जैसे यहाँ पे उदाहरण है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, इसको आप अच्छे से पढ़ना और समझना। देखो, मानव protein alpha one trypsin antitrypsin का उपयोग इम्फेसीमा के निदान में होता है। ठीक उसी तरह का प्रयास फिनाइल कीटोन्यूरिया व पोटियस रेशम रेशामयता के निदान हेतु किया जाता है। वर्ष 1977 में सर्वप्रथम पारजीवी गाय रोजी मानव प्रोटीन संपन्न दुग्ध 2.5 ग्राम क्या होता है वो मैं आगे आपको डिस्कस करूंगा। तो मानव प्रोटीन क्या, अल्फा एंटीट्रिप्सिन का उपयोग किसके निदान में किया जाता है? इन्फिसेमा। ये ऑब्जेक्टिव में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है कि इन्फिसेमा का इलाज किससे किया जाता है, तो अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, ये एक मानव प्रोटीन है। इसी प्रकार फिनाइल कीटोन्यूरिया <clears throat> वो पोटिया रेशमयाता के निदान हेतु किया गया है। वर्ष 1977 में सर्वप्रथम पारजीवी गाय एक बनाई गई जिसका नाम रखा गया रोजी, और ये एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अब इस गाय को बनाया क्यों गया? तो रोजी मानव प्रोटीन संपन्न दुग्ध 2.5 ग्राम प्रति लीटर प्राप्त किया गया, यानी कि जो मानव प्रोटीन है अल्फा एंटीट्रिप्सिन जो है वो उस रोजी गाय में से प्राप्त की गई। उस गाय को इसी पर्पज़ से बनाया ही गया था कि वो उस अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन जो है वो प्रोटीन को उत्पादित कर सके।
इस दूध में मानव अल्फा लैक्टोएल्बुमिन मिलता है, जो मानव शिशु हेतु अत्यधिक संतुलित पोषक तत्व है, जो साधारण गाय के दूध में नहीं मिलता है। ठीक है, तो अभी मैंने आपको बताया कि एंटीट्रिप्सिन, तो उसमें मानव प्रोटीन यानी एंटीट्रिप्सिन के साथ साथ अल्फा लैक्ट एल्बुमिन भी प्रोटीन पाया जाता है, जो कि बच्चों के लिए काफ़ी पोषक तत्व है। और जो साधारण गाय में, जो सिंपल गाय हम लोगों की तरफ पाली जाती है, उनमें ये प्रोटीन नहीं पाया जाता है, इस वजह से रोज़ी को बनाया गया। ठीक है, तो एक फ़ायदा हो गया। अगला फ़ायदा ये है टीका सुरक्षा, यानी कि कुछ ऐसे जंतुओं को बनाए जाते हैं, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी सारे ऐसे मेडिसिन्स बनाए जाते हैं जिनको पहले उन परजीवी जंतुओं पर ही टेस्ट किया जाता है। टेस्ट किया जाता है, टेस्ट के बाद अगर वो फाइनल होते हैं, अगर उनका प्रभाव पॉजिटिव है तो फिर उनको मार्केटाइज किया जाता है, यानी मार्केट में उसको लॉन्च किया जाता है और उसकी बिक्री होती है। यानी पहले जो मेडिसिन बनती है पहले उसका टीका सुरक्षा ही किया जाता है, पहले उस जो टीके बनेंगे, जो मेडिसिन बनेंगे, उसको टेस्ट किया जाता है उस पर। जैसे कि यहाँ पे है कि पोलियो टीका की सुरक्षा जांच के लिए परजीवी चूहों का उपयोग किया जा चुका है। आपको तो पता है कि 95% चूहे ही हैं बनाए गए हैं परजीवी। तो आज जो पोलियो की खुराक बच्चों को पिलाई जाती है, उनका टेस्ट हुआ है, उनका अच्छा असर दिखा है, तो ही उनको मार्केट में लॉन्च किया गया है। अगर ख़राब असर दिखता तो नहीं लॉन्च किया जाता, बार बार ये काम दोहराए जाते टेस्ट का, है ना, जब तक फाइनल नहीं होता तब तक उसको किए ही जाते। ठीक है, यदि उपरोक्त प्रयोग सफल व विश्वसनीय पाए गए तो टीका सुरक्षा जांच के लिए बंदर के स्थान पर परजीवी चूहों का प्रयोग किया जा सकेगा। ठीक है, यानी कि पहले तो बंदरों पे ही, आजकल जो है बंदरों पे ज़्यादा टेस्ट किया जा रहा है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ता चला जाएगा चूहों पर ये टेस्ट शिफ्ट हो जाएगा। <clears throat> चौथा है <clears throat> रासायनिक सुरक्षा परीक्षण। यह आविषालुता सुरक्षा परीक्षण कहलाता है। याद रखिएगा, आविषालुता सुरक्षा परीक्षण यह वही विधि है जो औषधि अविषालुता परीक्षण हेतु प्रयोग में लाई जाती है। <clears throat> परजीवी जंतुओं में मिलने वाले कुछ जीन इसे अविषालु पदार्थों के प्रति अति संवेदनशील बनाते हैं, जबकि अपारजीवी जंतुओं में ऐसा नहीं है। पारजीवी जंतुओं, यहाँ पे देख लीजिए, पारजीवी जंतुओं को अविषालु पदार्थों के संपर्क में लाने के बाद पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन किया जाता है। उपरोक्त जंतुओं में अविषालुता परीक्षण करने से कम समय में परिणाम प्राप्त हो जाता है। मतलब क्या है कि आविषालुता परीक्षण का मतलब क्या होता है? अविषालुता परीक्षण का मतलब होता है कि विष का कितना असर पड़ रहा है, यानी कि जो वायरस बैक्टीरिया जो शरीर में प्रवेश करते हैं और जो विष उत्पन्न करते हैं उनका परीक्षण इसके अंदर किया जाता है। ठीक है, तो ऐसे काफ़ी सारे ऐसे ट्रांसजेनिक जंतु बनाए गए हैं जिनका ये भी टेस्ट किया जाता है। So these are the five reasons, है ना, जिसके लिए पारजीवी जंतुओं को बनाया गया है, ये वो कारणें हैं। तो I hope कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। सो, अगर नहीं समझ में आया तो वीडियो को रिवाइंड कर कर लीजिए, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो अभी मैंने आपको पढ़ाए। So last topic of the chapter, इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है नैतिक मुद्दे। अब ये नैतिक मुद्दे हैं क्या? जैसे कि हम लोग इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं कि जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा काफ़ी सारे पारजीवी जंतु बनाए जाते हैं, है ना। अब पौधे बनाए जाते हो तो ठीक है, पौधे बनाए जाएंगे तो वो फ़ायदे के लिए है, जंतुओं को ही बनाए जाते हैं तो फ़ायदे के लिए ही बनाए जाते हैं, लेकिन अब पौधों में बनाए जाते हैं तो पौधों को तो दर्द महसूस होता नहीं है, ठीक है। और पौधों को संकरित किया जाता है, क्रॉस किया जाता है, उनको हाइब्रिड बनाया जाता है, तो वो फसलों के लिए बनाया जाता है, उनमें फसलों की उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए की जाती है। लेकिन as far as animal is concern, यानी कि जहाँ तक ये जो जानवरों का सवाल है कि चूहे बनाए जाते हैं, बंदर बनाए जाते हैं, उन पर टेस्ट किए जाते हैं, है ना, अलग-अलग टेस्टिंग उन पर की जाती है, तो उस टेस्ट में काफ़ी सारे जानवर मारे जाते हैं टेस्ट के ख़राब असर के वजह से। काफ़ी सारे उसी समय मर जाते हैं जब उनको ट्रांसजेनिक बनाया जाता है। तो आखिर ये क्यों? ये जानवरों पर एक तरह का अत्याचार ही तो है। मानो अपने फ़ायदे के लिए, मानो अपने इलाज के लिए, अपनी दवाइयों के लिए दूसरे जानवरों को यूज़ करता है, उनको ट्रांसजेनिक बनाता है, उन पे अपना अपना जीन यूज़ करते हैं और फिर टेस्ट करते हैं, जो कि काफ़ी क्या होता है, पेनफुल होता है। वो जीव हमारे लिए तो खुद को सेक्रीफाइस कर देते हैं, लेकिन ये कब तक चलेगा और इसके क्या कोई गाइडलाइंस हैं या कोई साइंटिस्ट ऐसे ही किसी भी जानवरों का यूज़ कर लेता है, उन्हीं के बारे में हमें देखना है। देखिए, मानव जाति द्वारा अन्य जीवधारियों से हित साधन बना बिना विनिमयों के और अधिक नहीं किया जा सकता है। सभी मानवीय क्रियाकलापों के लिए जो जीवधारियों के लिए असुरक्षात्मक या सहायक हों, उनमें आचरण की परख के लिए कुछ नैतिक मानदंडों की आवश्यकता है। जैसा कि मैंने बताया कि मानव जो है वो अन्य जीवधारियों का यूज़ करते हैं अपने फ़ायदे के लिए, तो उनमें कुछ ना कुछ नैतिक मानदंडों की आवश्यकता है। यानी कि धड़ल्ले से किसी भी जीव को उठाए और उनको ट्रांसजेनिक बना दिए, उस पर टेस्ट कर दिए, फिर तो बेचारे मारे जाते हैं ना। आगे है, ऐसे मुद्दों में नैतिकता से इनमें जैव वैज्ञानिक महत्व भी है। जीवों के आनुवंशिक रूपांतरण के तब अप्रत्याशित परिणाम निकल सकते हैं जब ऐसे जीवों का पारिस्थितिक तंत्र में सन्निविष्ट कराया जाए। ठीक है, अब ये जो जीवों का यूज़ किया जाता है, अगर ये जीव ठीक है तब तो बढ़िया है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी दर्द सहते हैं क्योंकि ट्रांसजेनिक बनाने के बाद इनमें अलग-अलग टेस्ट किए जाते हैं, तो अगर टेस्ट में पास हो जाते हैं, वो जी जाते हैं, फिर भी तो दर्द सहते हैं, और अगर मर गए तो पारिस्थितिक तंत्र डिस्टर्ब होता है। तो इसीलिए ये सारी समस्याओं को देखते हुए भारत सरकार ने ऐसे संगठनों को स्थापित किया है जैसे कि जी ई ए सी। अब जी ई ए सी का फुल फॉर्म क्या है? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी, यानी आनुवांशिक अभियांत्रिकी संस्तुति सरमि, सरमित है ना, समिति है, सॉरी यहाँ पे लिखने की वजह से नहीं पता चला था, समिति। सो भारतीय इंडियन गवर्नमेंट ने जी ई ए सी को डेवलप किया है ये देखने के लिए कि कितने जंतु यूज़ किए जा रहे हैं परजीवी बनाने के लिए और कितने समय तक। ठीक है, जो कि जीएम अनुसंधान अनुसंधान यानी कि जीएम का मतलब क्या होता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड अनुसंधान संबंधी कार्यों की वैधानिकता तथा जन सेवाओं के लिए जीएम यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड जीवों के सन्निवेश की सुरक्षा आदि के बारे में निर्णय लेगी। यानी गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी एक बॉडी बनाई जिसका नाम रखा गया जी ई एस सी। इसका काम है कि ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड जो जीव बनाए जाते हैं, आनुवंशिकता रूपांतरित जो जीव बनाए जाते हैं, इनकी वैधानिकता क्या है। कार्यों की वैधानिकता का मतलब कितने दिनों तक ये कार्य चलेगा। किसी भी जीव को आप लेके जा रहे हैं तो उस पर कितने दिनों तक टेस्ट करेंगे, ये लिखित में देना होता है साइंटिस्टों को। ठीक है, और फिर उनकी सुरक्षा के लिए भी कि ऐसा ना हो कि उनकी जान चली जाए, इसका भी ख्याल रखना पड़ता है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को देखभाल करती है बॉडी। जन सेवा जैसे कि आहार एवं चिकित्सा स्रोतों हेतु में जीवों के रूपांतरण या उपयोगिता जो इनके जीवों के लिए अनुमत एकस्व का समस्याएँ उत्पन्न हुई।
जनमानस में इस बात को लेकर आक्रोश है कि कुछ कंपनियाँ अनुवांशिक पदार्थों, पौधों व अन्य जैविक संसाधनों का उपयोग कर बनने वाले उत्पाद और तकनीकी के लिए एकस्व यानी कि पेटेंट प्राप्त कर रहे हैं, जबकि यह बहुत ही बहुत समय पहले से विकसित व पहचानी जा चुकी है और किसान तथा विशेष क्षेत्र या देश के लोगों द्वारा इनका प्रयोग किया जा रहा है। जैसे कि आज के समय में ये जो पेटेंट की समस्या बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है, या फिर यूँ कह सकते हैं कि पहले थी, अब धीरे धीरे गवर्नमेंट या फिर कंट्री जो है वो जागरूक हो रहे हैं। जैसे देखो, होता क्या है कि मान लो कि हमारे ही देश में कुछ ऐसे पौधे उगते हैं जिनका यूज़ हम लोग अपने अपने स्वास्थ्य के लिए, अपने स्वास्थ्य को ठीक करने के लिए करते हैं। जैसे कि मान लो कि तुलसी है, तुलसी भारत में उगाई जाती है। अब तुलसी एक मेडिसिनल पौधा है, तो भारत के लोग इसको यूज़ करते हैं, लेकिन तभी किसी कंट्री को पता चलता है कि भारत में एक ऐसा पौधा उगाया जाता है जो कि एंटीबाय एंटीबायोटिक है, ज़्यादा ऑक्सीजन देता है, और वो कंट्री हमारे देश में आके हमारे ही पौधों का पेटेंट करवा लेती है, यानी वो अपने नाम से करवा लेती है। अब उसको भी अधिकार मिल जाता है कि वो इस तुलसी पे, तुलसी के पौधे पर रिसर्च करे, या फिर वो तुलसी के पौधों को दूसरे जगह पे बेच सके, या फिर जो भी करना वो करे, क्योंकि उसने पेटेंट करवा लिया है। लेकिन क्या ये सही है? तुलसी तो हमारी कंट्री की थी, उन लोगों से पहले हम लोगों ने यूज़ किया, हम लोगों ने डिस्कवर किया, तो फिर ये तो गलत बात है। तो ये पेटेंट की समस्याएँ बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही हैं। जैसे और भी एग्जाम्पल आगे हम लोग देखते हैं कि धान एक महत्वपूर्ण खाद्यान्न है जिसके बारे में हज़ारों वर्ष पूर्व एशिया के कृषि के इतिहास में वर्णन मिलता है। ध्यान रखना, एशिया है ना, एशिया के कृषि में। और एक अनुमान के अनुसार केवल भारत में धान के लगभग दो लाख किस्में मिलती हैं, केवल भारत में ही। सोच लो, भारत में दो लाख धान की किस्में मिलती हैं। भारत में धान की जो विविधता है वह विश्व की सर्वाधिक विविधताओं में से क्या है, एक है। जैसे बासमती धान अपनी सुगंध व स्वाद के लिए क्या है, मशहूर है, और इसकी 27 पहचानी गई किस्में भारत में उगाई जाती हैं। 27, दो लाख किस्मों के तो धान हैं, उन्हीं में से एक बासमती धान भी है जो भारत में उगाए जाते हैं, और उस बासमती धान के 27 किस्में पहचानी गई हैं भारत में। और अब कोई बाहर वाला कोई आके कह दे कि वो जो 27 जो धान की किस्में हैं उनका हम पेटेंट करवा ले, तो क्या सही है? ये तो गलत है, तो भारत में उगाई जाती है।
पुराने ग्रंथों, लोक साहित्य व कविताओं में बासमती का वर्णन मिलता है, जिससे यह पता चलता है कि यह कई सौ वर्ष पहले से उगाया जाता रहा है। तो हु, हुआ क्या, इतना कहने का मतलब यह है कि वर्ष 1977 में एक अमेरिकी कंपनी ने बासमती धान पर अमेरिकन एकस्व यानी कि अमेरिकन पेटेंट ट्रेडमार्क कार्यालय द्वारा एकस्व अधिकार प्राप्त कर लिया था। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये तो गलत बात है। भारत में कई हज़ार सालों से या फिर कह सकते हैं कई सौ सालों से धान उगाई जा रही है। ये जो 27 किस्म की जो बासमती है इसको उगाई जा रही है। लेकिन 1977 में होता क्या है कि एक अमेरिकी कंपनी आती है और उसको अपने नाम से पेटेंट करवा लेती है। तो गलत बात है, हमारी चीज़ उन्होंने पेटेंट करवा लिया। अब जब वो इनके नाम से पेटेंट हो जाएगा तो उनके अनुमति के बिना उसको कहीं पे भी मार्केटाइज किया ही नहीं जाएगा, बेचा ही नहीं जाएगा या फिर उसको यूज़ ही नहीं किया जाएगा, क्योंकि उन लोगों ने पेटेंट करवा लिया अपने नाम पे। जैसे पेटेंट का और भी एग्जांपल मैं दे दूँ, जैसे कि मान लो कि थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया, तो अगर उन्होंने बल्ब के ना बल्ब का आविष्कार किया और अपने नाम पे पेटेंट नहीं करवाया तो दूसरे साइंटिस्ट भी ये दावा कर देंगे कि नहीं हमने बनाया, हमने बनाया, हमने बनाया। तो इसी से बचने के लिए साइंटिस्ट लोग क्या करते हैं, पेटेंट करवाते हैं। अगर वो कुछ भी चीज़ आविष्कार करेंगे तो पेटेंट करवाएँगे, ठीक है, वो क्या करेंगे, पेटेंट करवाएँगे। तो यही पेटेंट की समस्याएँ आज काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। आगे देखते हैं, इससे कंपनी बासमती की कई नई किस्मों को अमेरिका व विदेशों में बेच सकती थी, ठीक है, यानी अब वो अपने मनमानी करती। बासमती की यह नई किस्म वास्तव में भारतीय किसानों की किस्मों से विकसित की गई थी। भारतीय बासमती को अर्धबौनी किस्मों से संकरण कराकर नई खोज या नई उपलब्धि का दावा किया था। एकाधिकार के लागू होने के बाद इस एकाधिकार के तहत अन्य लोगों द्वारा बासमती का विक्रय प्रतिबंधित हो सकता था। यानी अब जो जिस कंपनी ने अपने नाम पे पेटेंट करवाया था तो अब उसके अनुमति के बिना अब ये बासमती धान का जो व्यापारीकरण है वो कहीं दूसरे दूसरे किसान नहीं कर सकते थे, जबकि भारतीय किसानों ने ही उसे उगाया था। लेकिन भारतीय किसानों के पास ही हक नहीं था कि अब वो बेच सके। क्यों? क्योंकि अब उसका तो पेटेंट उन्होंने करवा लिया था, अमेरिका अमेरिकी लोगों ने करवा लिया था। मल्टीनेशनल कंपनियों व दूसरे संगठनों द्वारा किसी राष्ट्र या उसे संबंधित लोगों से बिना व्यवस्थित अनुमोदन व क्षतिपूरक भुगतान के जैव संसाधनों का उपयोग करना बायोपायरेसी कहलाता है। ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है बायोपायरेसी। इसमें क्या होता है कि किसी देश के इसमें पेटेंट की समस्याएँ तो नहीं आती है। इसमें होता क्या है कि जैसे मान लो कि हमारे यहाँ नीम का पेड़ है, ठीक है, तो किसी दूसरे देश से कोई लोग आया, यहाँ के नीम के पेड़ों को यूज़ किया, काट के ले गए, इसके फ़ायदे ले गए, लेकिन इन्होंने एक भी भुगतान नहीं दिया भारत को, कुछ भी टैक्स नहीं दिया, जहाँ जिस ज़मीन से इन्होंने काटा, जिसका पेड़ है उसको कुछ नहीं दिया, और वो चुपचाप काट के लेके चले गए। सो इसी को कहते हैं बायोपायरेसी। ठीक है, आगे है, बहुत सारे औद्योगिक राष्ट्र आर्थिक रूप से काफ़ी संपन्न हैं, लेकिन उनके पास जैव विविधता और परंपरागत ज्ञान की कमी है। ठीक है, यानी आर्थिक रूप से वो देश तो काफ़ी संपन्न है, लेकिन उनके पास जैव विविधता नहीं है। इसके विपरीत विकसित व अविकसित विश्व जैव विविधता व जैव संसाधनों से संबंधित परंपरागत ज्ञान से संपन्न है। जैव संसाधनों से संबंधित परंपरागत ज्ञान का उपयोग का उपयोग आधुनिक उपयोगों में किया जा सकता है, जिसके फलस्वरूप इनके व्यापारीकरण के दौरान समय, शक्ति व खर्च को बचाया जा सकता है। विकसित व विकासशील राष्ट्रों के बीच अन्याय, अपर्याप्त क्षतिपूर्ति व लाभों की भागीदारी के प्रति भावना विकसित हो रही है। इसके कारण कुछ राष्ट्रों ने अपने जैव संसाधनों और परंपरागत ज्ञान का बिना पूर्व अनुमति का उपयोग पर प्रतिबंध के लिए नियमों को बना रहे हैं, है ना। यानी कि जैसे कि बायोपायरेसी हो रही है कि कुछ लोग दूसरे देशों में जाते हैं और उनका यूज़ करते हैं, उनके सामानों को यूज़ करते हैं और कुछ भी भुगतान नहीं करते हैं, तो इसके लिए कुछ नियम कानून अब बनाए जा रहे हैं। ठीक है, भारतीय संसद ने हाल ही में भारतीय एकस्व बिल, इंडियन पेटेंट बिल में दूसरा संशोधन पारित किया है, जो ऐसे मुद्दों को ध्यानार्थ लेगा। ठीक है, जिसके अंतर्गत एकस्व नियम संबंधी आपातकालीन प्रावधान तथा अनुसंधान विकासीय प्रयास शामिल हैं। ठीक है, सो इसको भी आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा। सो नीचे है कुछ क्वेश्चन और ऊपर का तो मैंने हर चीज़ डिस्कस कर ही दिया है, तो इसमें जो भी कुछ क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों को अच्छे से डील डील कर लेने हैं, क्योंकि ये एनसीईआरटी क्वेश्चन है, इम्पॉर्टेंट होते हैं, आप लोगों के पास बुक होंगे ही, तो क्वेश्चन को लिखिए, क्वेश्चन का आंसर लिखिए, और अगर नहीं हो पाता है तो आप कमेंट में आप अपना क्वेश्चन ज़रूर लिखिए, मैं उसका आंसर ज़रूर बताऊंगा। ठीक है, और भी इस लेक्चर से रिलेटेड जो भी आपको परेशानी है, दिक्कत है, या फिर और क्वालिटी को इम्प्रूव करना है, आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। और अगर लेक्चर समझ में आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आपको टाइम पे और इसी तरीके के एक्सप्लेनेशन वीडियो मिलते रहें हिंदी में। ठीक है, इंग्लिश वीडियोस तो काफ़ी हैं, हिंदी वीडियोस कम हैं, तो इसको अच्छे से आप देखें।
ठीक है, तो यही है, ये चैप्टर ख़त्म है। अब इसके बाद से नया चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा, और अगर आपके पास जो भी इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप ज़रूर पूछें। Thank you.